कैसे हम फाइंड करें कि हमारा Battery कितने घंटे चलेंगे या कितने घंटे में Backup मिलेगा। तो इस चीज़ को हम फाइंड करेंगे दो तरीके से, एक पावर के फॉर्मेट में, एक एम्पेयर के फॉर्मेट में। तो दो अलग-अलग पॉइंट पे हम बात करने वाले हैं और उसका आपको फॉर्मूला बताने वाला हूँ कि आप खुद से अपना Battery का कैलकुलेशन कैसे कर पाओ। जो मैं फॉर्मूला बता रहा हूँ वो बहुत इजी तरीका है, आसानी से आप फाइंड कर सकते हो। तो हम चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। पहला पॉइंट लेंगे, हम पावर को लेके चलेंगे। तो हमें पता क्या करना है, Battery Backup time, तो हम ये फाइंड करना है। तो हमने मान लिया कि हमारे पास एज्यूम कर लिया कि एक डेढ़ सौ ए एच का Battery है। आप भी एज्यूम कुछ भी कर सकते हो, हो सकता है आपके पास भी डेढ़ सौ ए एच का Battery हो या सौ ए एच का या दो सौ ए एच का, कुछ भी हो, आप एक फॉर्मेट समझ जाओगे तो आप कैसे फाइंड कर पाओ, उसका कैलकुलेशन कैसे कर पाओ वो खुद कर पाओगे आप। मैंने मान लिया कि डेढ़ सौ एम्पेयर का Battery है, कि हमारे पास जो घर का लोड है, यानी हम जो घर में जितने सारे इक्विपमेंट चला रहे हैं वो सारे इक्विपमेंट को मिला के एक घंटे में टोटल 300 वाट हम यूज कर रहे हैं। मतलब एक घंटे अगर लगातार चला रहे हैं तो ऐसे जितने भी इक्विपमेंट्स हैं सबको मिला के 300 वाट हम यूज कर रहे हैं एक घंटे में पावर। मैंने आपको बताया था कि पावर को लेके चलेंगे, तो ये पावर को लेके चलेंगे कि हम हमारे घर में जितने भी इक्विपमेंट्स हैं सबको मिला के 300 वाट हम हर घंटे यूज कर रहे हैं। तो उसके हिसाब से एक फार्मूला बनता है। तो फार्मूला कैसे, हमें क्या निकालना है, Battery Backup time. तो वही चीज़ यहाँ यूज टाइम, यूज टाइम बोले या फिर backup टाइम बोले, बात एक ही है। आवर में मतलब हम घंटों में निकालेंगे कि कितने घंटे वो Backup मिलेगा हमें घंटे में। तो फार्मूला क्या है, फार्मूला है Battery का एम्पेयर गुना इंटू Battery का वोल्टेज। मतलब Battery का एम्पेयर कितना है, कितने एम्पेयर का Battery है, कितने एएच का Battery है और Battery का वोल्टेज कितना है, दोनों को हम गुना कर देंगे। तो हम ये दोनों तो हमें, हमें पता ही है। पहला चीज एम्पेयर कितना है, डेढ़ सौ एम्पेयर का Battery मैंने बता दिया। अगर आपको वोल्टेज पता है, यानी मान लो आप एक Battery लगाए तो बारह वोल्ट होगा, ऑब्वियस सी बात है। अगर दो Battery लगाए हो तो चौबीस वोल्ट होगा। हो सकता है कि आपने सीरीज जोड़ा या पैरेलल जोड़ा, इस पे किसी और टॉपिक पे बात करेंगे कि क्या जोड़ने से क्या इंक्रीज करता है, सीरीज में जोड़ने से वोल्टेज इंक्रीज करता है या करंट इंक्रीज करता है, पैरेलल जोड़ने से क्या इंक्रीज करता है, इसी इस पे किसी और टॉपिक पे बात करेंगे। फिलहाल हम जानते हैं सिंगल Battery, यानी एक Battery का मान लो आपने बारह वोल्ट का Battery लगा रखा है और आपका एम्पेयर कितना है, डेढ़ सौ। दो चीज पता है, तीसरा ये भी पता है हमें। तीसरा चीज क्या है, आपका टोटल यूज पावर जो एक घंटे में यूज कर रहे हो आप, तो ये दे रहा है ना तीन सौ वाट। तो तीनों चीज हमें पता है, तो हम फार्मूला पे पुट करते हैं। तो पुट करने के बाद देख पा रहे हो आप, जैसे डेढ़ सौ एम्पेयर का Battery है आपका, ये आ गया, बारह वोल्ट का Battery है, वोल्टेज बारह है और उसका पावर कितना है, तीन सौ वाट। इंटू करने के बाद कितना आ गया, अठारह सौ वाट। पुट करने के बाद सॉल्व करते हैं तो कितने घंटे आ रहे हैं, छह घंटे। मतलब छह घंटे आपको Backup मिलेगा। कौन सा Battery, डेढ़ सौ एम्पेयर का Battery. हर घंटे कितना यूज कर रहे थे, 300 वाट यूज कर रहे थे। तो हम एक फॉर्मेट से इसे सॉल्व कर लिया, पावर के फॉर्मेट से। अब हम सॉल्व करते हैं एम्पेयर के फॉर्मेट से। दूसरा फॉर्मेट था एम्पेयर वाला फॉर्मेट, तो हम सेम Battery मानते हैं कि मेरे पास डेढ़ सौ एच का Battery है, तो मेरे घर का लोड एक घंटे में 25 एम्पेयर है। तो इसका फॉर्मूला भी बहुत ईजी है, उससे भी ज़्यादा ईजी है। Backup time कितना हो जाएगा, फॉर्मूला क्या बनेगा, टोटल कैपेसिटी जितना एच का है। आप जरा गौर करना, यहाँ दो तरह का एच है, एक ए एच है डायरेक्ट, दूसरा जो ए एच है ए ऑब्लिक है, फिर एच। तो ये ऑब्लिक का मतलब हो जाता है हर घंटे के लिए, और बिना ऑब्लिक का मतलब होता है, दोनों के बीच में अगर ऑब्लिक ना हो इसका मतलब होता है वो Energy है। तो फॉर्मूला क्या बना, ए एच जो टोटल वाला है, तो टोटल वाला कौन सा है, डेढ़ सौ एम्पेयर का, और एक घंटे वाला कौन सा है, 25। तो पुट करने के बाद सॉल्व करते हैं तो कितने घंटे आ रहे हैं, छह घंटे, मतलब छह घंटे हमारा Battery चल सकता है। किस फॉर्मेट पे, एम्पेयर के फॉर्मेट पे। अगर एक घंटे में कितना एम्पेयर यूज कर रहे हैं, 25 एम्पेयर यूज कर रहे हैं। तो ये हमने सॉल्व कर लिया एम्पेयर के फॉर्मेट से। अब हम इसका कैलकुलेशन देखते हैं कि कैलकुलेशन क्या निकलता है, इससे हमने क्या सीखा और क्या समझा। Backup time जो है वो डिपेंड किस पे करता है, Battery के एम्पेयर पे, कि Battery का एम्पेयर कितना है। दूसरा पॉइंट, Battery का एम्पेयर बढ़ाएंगे तो backup time भी ज्यादा मिलेगा। अगर हम हायर एच का Battery लेते हैं तो backup time भी हायर मिलेगा हमें। तीसरा पॉइंट, अगर हम जो हम यूज कर रहे थे पावर एक घंटे का, तो अगर हम उसे हाई करते हैं तो backup time क्या हो जाएगा, लो हो जाएगा। जितने एच का Battery है, जितने Energy का Battery है वो तो फिक्स है, बढ़ेगा घटेगा नहीं। तो हम क्या करते हैं, अगर पावर हर घंटे ज़्यादा यूज करेंगे तो ऑब्वियस सी बात है टाइम कम हो जाएगा। अगर हम उसी Battery का जो पावर है वो कम यूज करते हैं हर घंटे तो backup time ज़्यादा देगा। चौथा और आखिरी पॉइंट क्या बोलता है, अगर हम लंबे समय तक Battery Backup चाहते हैं तो हमें ज़्यादा एम्पेयर का Battery लगाना होगा। तो हमने आज देखा Battery का backup time, आपका Battery कितने घंटे चलेंगे, कैसे फाइंड करें। आप इन सारे फार्मूले से जो मैंने बताया आपको, बहुत छोटा फार्मूला था, बहुत इजी फार्मूला है, आप इसे आसानी से अपने खुद के घर में जो Battery लगा हुआ है उससे कैलकुलेट।